जहे हैं दोस्तों देखिए हम लोग पेपर डिसकस करने आ रहे हैं कि क्या संभावित प्रश्ण हो सकते हैं आपके इस LLB फरस्ट एयर के फर्स समिस्टर के एक्जाम में तो अब देखिए है क्या सबसे इंपॉर्टेंट पॉशन यह है कि जो आपके लॉंग कोशन होते हैं वो 20-20 नंबर के और केवल दो ही कोशन जो हैं वो 47 नंबर का पेपर बना देते हैं तो हमें जो लगता है कि अगर लॉंग कोशन कवर हो जाएंगे तो शॉर्ट कोशन अपने आप ही कवर हो जाते हैं और दूसरी चीज यह है कि हमने प्राइटी के पेस पर पहले कोशन तया कर देंगे मुश्किल से 55 मिनट के वीडियो बनेंगे और यह जो भी कोशन सब तयार हो जाएंगे 55 मिनट से जाधा टाइम नहीं लेगा तो लॉंग कोशन लेकिन जो है वो थोड़ा सा दिक्कत करता है और वही इंपॉर्टन भी होता है तो मेरे इसाब से सबसे पहला जो आ प्रिट्री स्ट्रक्चर है तो हमने इस पर वीडियो बना दिया है ठीक है दूसरा कोशन हमारे इसाब से फॉर्म ऑफ गवर्मेंट भी हो सकता है क्योंकि पीछे के एक्जाम में यह नहीं पूचे गया है तीसरा इंपॉर्टन कोशन मेरे इसाब से इस बार के लिए यह हो स प्रिट्रांग में आपका आ सकता है कि हुई जर्यल एग्जेक्विटीव हैड प्राइमिस्टर है या प्रेसिडेंट है अच्छा एक कोशन इसी में यह भी पूचा जा सकता है कि जब प्रेसिडेंट के बारे में पूचा जाएगा तो यह आप देख लिए ना असल में है क है कि जब आप एक कोशन तयार करोग तो यह सारी चीज अपने आप ही तयार होती चली आती है तो प्रेसिडेंट मौदे की कॉंस्टिटूशनल जो पोजीशन है उसके बारे में भी पूचा जा सकता है ठीक है तो यह चुकि यह जितने भी लॉंग कोशन है यह सब कॉंसेप आपcribe versus प्रेसिडेंट कह सकते हैं कि यहां पे प्म रियल एग्जीकुटिव है या प्रेसिडेंट ग्रेएक्स्टी इन है हमने पीछे की वीडियो में बता रखा है और यह आपकी प्रायटी पे पहली कोशन होगे आपको आठ चार्चर के गुरूप में आएंगे तो पहले चार गुर्प में आपको यह कोशन मिल जाएंगे संभावना इस तरहा किये अच्छा दूसरे कोशन हमको लगता है कि यह दूसरे गुरूप में आपको यह लौ मेकिंग प्रॉसर जो होता है यह पूछा जा सकता और इसमें से इस पेशली जो मनी भी लोता है उसके बारे में अच्छा मनी बिल पर पिछली बार कोशन आ जुका है इसलिए हमने इसको सेकेंड प्रायरिटी पर रखा है फिर इसके बात में और जिसमेकिंग पावर पिछली बार भी आया था लेकिन यह जो तीन कोशन है इन तीन कोशन में से आपको एक कोशन लॉंग में मिल जाना में से इस्पेशली मनी बिल की बात कर रहे हैं फिर उसके बाद में ऑर्डिनेंस के बारे में हमने एक सोतीस में आपको बताया है 123 का वीडियो डाल दिया है लौ मेकिंग प्रोसेस हमने आपको बताया हुआ है कि 107 से लेटेड है और 108 में जॉइंट मीटिंग होती है और उसके फोकस लॉंग कोश्चन पर शॉर्ड कोश्चन तो आप दस लाइनों में कुछ भी लिख देंगे और पांच-पांच-पैंजिनट से ज्यादा वीडियो नहीं बनेंगे तो उसमें आपका बहुत ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा इमर्जन सी प्रोविजन हमेशा से इं पूछेंगे तो ये शॉर्ट में पूछेंगे छे नमबर वाले कोश्चन में ठीक है और फिर प्रेसिडेंट रूल 356 में लिखा हुआ है 356 में प्रेसिडेंट रूल के बारें बता है जिसको राश्पति शासन कहते हैं ये आपको महां से ये भी मिल लिए आएगा तो ये आप जो प्राइक्टी पेपकोश्यं है फ़ाम अफ गोवन्मेंट होगया फेडरल्स्ट्रक्शर होगया 54 पॉडर उफ प्रेसिडzung होगई और कॉंस्टुशनल उसकी प्रेसिडेंट मोर्द रिकी क्या इस्तित्य होती है उसके बारे मताया एक धीक है ये कुर रहा है यए समय बात हैं कि हो सकता होगी आपको इसमें से चार में से 3-4 questions तो मिली जाएंगे और हो सकता होगी कोई question short में आ जाएं कोई long में आ जाएं लेकिन question कहीं न कहीं मिली जाने चाहिए आपको सब characteristics पिछली बार question पूछा गया है तो हो सकता हो अगर इस बार पूछेंगे तो यह शॉर्ट में पूछा जा सकता है ठीक है और यह distribution legislative power से मतलब नहीं है अच्छा शॉर्ट में आप देख लेंगे तो यह long question आपको त्यार करने है पहला federal structure पर सबसे important question हो जाएगा दूसरा power of president पर हो जाएगा तीसरा president जो है real head है या nominal है यह हो जाएगा फिर law making process पर धन विदेख पर बात हो जाएगी ordinance पर बात हो जाएगी emergency हो जाएगी president rule हो जाएगा ठीक है और फिर इसके बाद में president की eligibility वाले बाते हैं वो उनकी constitutional position यह question हो जाएगा यह question दून के आप कर ली जाएगा form of government में short or long कहीं न गहीं आपको मिली जाएगा यह पूछा गया तो हो जबता हो जबता हो जाएगा फिर इसके बाद में शौर्ट में यह 55 मिनट के हम वीडियो सब बना देंगे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है सबसे पहले vice president पूछा जा सकता है चूंकि हम बता चुके हैं कि vice president जो होते हैं वही chairman होते हैं राजसभा के तो यह short के लिए question बनता है house of people भी हम बता चुके हैं हमारा वीडियो पड़ा उसमें देख लीजेगी short question में house of people पूछ लिया जाएगा article 81 में is related proven है फिर council of state के बारे में article 80 में बताया गया है वो एक question पार्लियमेंट वाला है उसमें यह चारो topic cover हो जाएंगे तीन यह जो topic हैं यह उस article से खतम हो जाएंगे budget पे हमने नहीं बनाया है लेकिन हम बना देंगे तो कि budget भी कई बार पूछा गया budget और appropriation bill दोनों budget related proven 112 में है और appropriation bills related 114 में है फिर doctrine of colorable legislation पिछली बार पूछा गया है तो इसको second priority में रखें इसको बाद में देखेंगे ठीक है अच्छा impeachment हमको लगता है important question हो सकता है क्योंकि कई बार से नहीं आया तो impeachment of president article 61 में है यह पूछा जा सकता है फिर यह जो छमादान की शक्तियां होती है pardon of pardon of president यह भी पूछी जा सकती है अच्छा हम जब emergency पढ़ा रहे तो हमने उसमें बताया है कि emergency का क्या प्रभाव होता है तो emergency के जो प्रभाव है वो 358 और 359 में बताये गए हैं और 358 के कहता है कि 1819 अपने आप suspend हो जाता है और बाकी के जो fundamental right होते हो उसमें 20 और 21 कभी suspend नहीं होता और बाकी की जो fundamental right होते हैं वो president order करते हैं उस order बताये जाता है तो वो suspend होते हैं ठीक है यह collective responsibility का भी question बन सकता है council of ministers के बारे में पूछा जा सकता है यहाँ पे prime minister के बारे में पूछा जा सकता है तो prime minister वगएरा के बारे में हम तुम आप आप काफी पॉल चुके हैं कोई दिक्कत नहीं होगी attorney general यह important question है important ज्यादा है यह पूछा जा सकता है doctrine of pleasure भी पूछा जा सकता है यह परसात परियंद का क्या सिद्धामत होता है यह important question है recidory power यह आपका 248 में है 248 में आफशिष्ट विधाई शक्तियों का सिद्धामत जो है कि अगर parliament जो है कोई ऐसा विशे जो ना parliament के पास है ना state list में है ना उसके लिए concurrent list में कोई provision तो उस पर कानून कौन मनाएगा वो कानून मनाएगी पारलियमेंट doctrine of pleasure का मतलब यह होता है कि बहुत सारे पद ऐसे होते हैं जिनके appointment होते हैं और वो प्रसाद मौदे उनको हटाते हैं तो इसी लिए इसको प्रसाद परियंद का सिद्धामत कहते हैं doctrine of pleasure कहते हैं कहने मतलब यह है कि यह जो है राश्पति की मर्जी या उनके प्रसाद पर पद धारन लगते हैं जिसमें से एक पद यह attorney general वाला भी है council of minister हम अपने सारी वीडियों बता चुके हैं प्राइम निस्टर उनकी जो cabinet होती है council of ministers जो होते हैं वो प्राइम निस्टर को advice करते हैं यह दो question और important हो जाते हैं का label legislation second priority पर हमने रखा लेकिन यह हैं important यह इतने important है कि long question में भी पूछे जा सकते हैं और short में भी पूछे जा सकते हैं तो देख लीजिए को और यह संसत का विशेशा दिकार वाला जो आर्टकिल 185 यह भी important है और प्रेम्बिल पॉड़ लीजिए का time बचे कोई बहुत नहीं है लेकिन यह है कि यह चोटे-चोटे question तो आसानी से पढ़ने में आई ही जाते हैं किवल जो दिक्कत होती है वो long question में होती है अगर long question आपको समझ में आता है तो short बहुत सारे short question जो होते हैं इन long question से ही निकलाते हैं तो हम कोशिज यह करेंगी यह सारे short question जो है हमको लगता है 55 minute के वीडियो बनाके उसको complete कर देंगे अब देखेगा और long question जो हमने बना दिये हैं तो NC में से आ जाने चाहिए उपर वाले से ऐसे ही उम्मीद करते हैं यह बलहासा paper आपका हो जाएगा